नमस्ते। कक्षा सात हिंदी साहित्य विषय पाठ्यक्रम वार्षिक परीक्षा के लिए इस प्रकार है। हिंदी में साहित्य अध्याय दस अब्बू खा की बकरी, ग्यारह मेरे छोटे मालिक, बारह तरु का जागृत गान, तेरह कन्याकुमारी की यात्रा, चौदह छिपा रहस्य, पंद्रह अमृता शेरगिल, सोलह समय की सुरंग, सत्रह संकल्प से सफलता, अठारह बाल लीला, उन्नीस भारतीय कला। विद्यार्थियों को अध्याय दस से अध्याय उन्नीस तक वार्षिक परीक्षा के लिए प्रश्न उत्तर, शब्दार्थ, खाली स्थान मिल सकते हैं। भाषा व्याकरण में अध्याय चार संधि, अध्याय सात लिंग, अध्याय आठ वचन, अध्याय नौ कारक, अध्याय बारह क्रिया, अध्याय चौदह वाच, अध्याय अठारह विराम चिन्ह, बीस में निबंध व पत्र प्राप्त हो सकते हैं। विषय संस्कृत साहित्य पाठ्यपुस्तक से chapter number six to chapter number eleven, अर्थात अध्याय छः से अध्याय ग्यारह तक। अध्याय छः का नाम है चौरस्य चातुर्यम। सात का है भल्लुकस्य पुच्छ किमर्थम नास्ति। आठ में है चा उद्यानम। नौ में अत्र किम वैशिष्ट्यम। दस में नीति श्लोका। ग्यारह में पत्र पितरम प्रति। इनमें से प्रश्न उत्तर और खाली स्थान शब्दार्थ पूछे जाएँगे। व्याकरण में है संधि प्रकरण, अव्यय, उपसर्ग, पर्यायवाची विपर्यय, अपठित गद्यांश। धातु रूप में है स्था दृश्य और दा, शब्द रूप में युष्मद और अस्मद पूछे जाएँगे। पुनः अपठित पद्यांश में पूर्व चलने के बटोई बाट की पहचान कर ले। पुस्तकों में है नहीं छापी गई इसकी कहानी, हाल इसका ज्ञात होता है न औरों की जवानी से। अनगिनत राही गए इस राह से उनका पता क्या, राह से उनका पता क्या, पर गए कुछ लोग इस पेड़ों में छोड़कर निशानी। यह हरिवंश राय बच्चन की रचना में से लिया गया है। पहला प्रश्न इस प्रकार है, कवि कब बाट की पहचान करने के लिए कह रहा है? पहला है राह पर चलने से पहले, दूसरा है राह पर चलते समय, तीसरा है यात्रा समाप्त करने के बाद, चौथा है रास्ता चुनते समय। इसमें पहला सही है। कवि के अनुसार राह से कितने राही गए? पहला है गणनीय, दूसरा अनगिनत, तीसरा है एक भी नहीं, चौथा है सौ। इसमें से दूसरा सही है अनगिनत। कवि किन की बात कर रहा है? उत्तर है कवि उन वीर पुरुषों की बात कर रहा है जिनके बलिदान के विषय में कोई नहीं जानता।
पैरों के अगला घा है, कुछ लोग भीड़ से अलग कैसे हैं? कुछ लोग भीड़ से अलग इसलिए हैं क्योंकि वे इस राह पर अपने पैरों के निशान छोड़ गए हैं। अंगा, कवि के अनुसार किसी भी राह पर चलने से पहले हमें क्या पता होना चाहिए? उत्तर है, किसी भी राह पर चलने से पहले हमें उद्देश्य या मंजिल का पता होना चाहिए। पुनः इस प्रकार है, हवा हूँ हवा में बसंती हवा हूँ, सुनो बात मेरी अनोखी हवा हूँ, बड़ी बावली हूँ बड़ी मस्त मौला हूँ, नहीं कुछ फिक्र है बड़ी ही निडर हूँ, जिधर चाहती हूँ उधर घूमती हूँ, मुसाफिर अजब हूँ, जहाँ से चली मैं वहाँ को गई मैं, शहर गांव बस्ती नदी रेत निर्जन हरे खेत पोखर, झुलाती चली मैं झुमाती चली मैं, हवा हूँ मैं हवा बसंती हवा हूँ। पद्यांश में कैसी हवा का वर्णन कहा किया गया है? पहला है रंगीली हवा, दूसरा है बसंती हवा, तीसरा है सुगंधित हवा, चौथा है तेज हवा। इसमें से दूसरा है बसंती हवा। हवा कैसे चलती है? बावली और मस्त, बावली और मस्तौला, ठंडी और गर्म, आलसी और मंद, सुगंधित। हवा जब चलती है बावली और मस्तौला ढंग से चलती है। हवा कहाँ हवा कहाँ कहाँ घूमती है? हवा सभी जगह जिधर चाहती हूँ उधर घूमती है, सभी दिशाओं में घूमती है। शहर में, गांव में, बस्ती में, नदी में, रेत में, निर्जन में, हरे खेत में, पोखर में, सब जगह चलती। पद्यांश में हिंदी के अलावा अन्य भाषा के शब्द पहचान कर लिखिए। पद्यांश में हिंदी के अलावा भी सर उर्दू भाषा के शब्द भी हैं। उर्दू भाषा के शब्द में फिक्र है, मस्त मौला है, <coughs> मुसाफिर है। अगला है हवा हिंदी के तीन पर्यायवाची लिखना, हवा, पवन, वायु, समीर। नदी के है तटनी, जलयानी, नदी। विद्यार्थी लिखेंगे और याद भी करेंगे।